रामाइड में भगवान राम के हाथों से रावन का अंधुआ था। रावने एक महान पंडित होने के साथ ही भगवान शिव का परमभक्त भी था। उसको भगवान शिव ने कई वर्दान दिये हुए थे। युद्ध के दोरान भगवान राम के हाथों मरने से पहले रावण ने भगवान राम की भाई लक्ष्मन जी को जीवन की कुछ जरूरी बाते बताई थी। रावण जब अपनी अंतिम सांसे गिन रहा था तब भगवान राम ने लक्षमन से कहा कि रावण के पास जाकर उससे सफल जीवन के अनमूल मंत्र लेलू लक्षमन रावण के पास गए तो रावण ने लक्षमन को तीन बाते बताई रावण ने लक्षमन को बताया कि जब भी कोई शुब कारे करना हूँ तो उस काम को तुरंत कर लेना चाहिए रावण ने कहा कि जैसे मैंने शराम के शरण में आने में देरी कर दी रावण ने लक्षमन की दूसरी बात बताई कि अपने शत्रु को कभी कमजोड मत समझो जैसे मैंने राम को हमेशा समझा रावण ने कहा कि मैंने ब्रह्मभाजी से वर्दान मांगा था कि मनुष्य और वानर को छोड़ कर कोई भी न मार सके रावण ने लक्षमन को तीसरी बात ये बताई कि अपने जीवन का कोई राज हो तो उसे किसी को भी नहीं बताना चाहिए क्योंकि विभीशन मेरी मृत्यु का राज यानता था ये मेरी जीवन की सबसे बड़ी गलती थी मरते समय रावण ने लक्षमन को बताई थे जीवन के तीन बड़े राज